हेलो बच्चा लोग बच्चा लोग आज इस वीडियो में हम किण्वन के बारे में बात करेंगे, Fermentation की। हमारे एक सब्सक्राइबर्स हैं जिन्होंने कमेंट किया कि सर प्लीज़ किण्वन पे एक वीडियो आना चाहिए, तो आज हम किण्वन के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो वीडियो को पूरा देखना और वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ये बायोलॉजी से संबंधित सारे वीडियो आपको इस चैनल पे मिल जाएंगे। जब आप कमेंट कर देंगे तो 24 घंटे के अंदर, 36 घंटे के अंदर आपको वीडियो हाजिर। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। तो चलते हैं किण्वन के ऊपर। देखो अब तैयार हो जाओ यार, अब मैं बताने वाला हूँ किण्वन क्या है। किण्वन मतलब Fermentation क्या है, ठीक है। सबसे पहली बात देखिए, जो Fermentation है ना, ये एक लैटिन वर्ड है। कौन सा वर्ड है? लैटिन वर्ड है। बोलो बोलो मेरे साथ बोलो, कौन सा वर्ड है? Latin word. Fermentation क्या है? एक लैटिन वर्ड है। इसका मतलब होता है फीवर। फीवर का मतलब इस लैटिन वर्ड में होता है उबालना, उबालना, उबालना मतलब बॉयल करना, किसी भी चीज को बॉयल करना। सपोज that जब आप ए, मतलब कई दिन बाद घर वापस आते हैं और आप जिस दिन जाते हैं उस दिन दाल चावल पका के जाते हैं, रख के जाते हैं। पांच दिन बाद जब आप घर में वापस आए तो आप देखते हैं उस दाल में कुछ बबल्स निकले होते हैं, कुछ बबल्स मतलब थोड़े थोड़े बबल्स निकले होते हैं कि मतलब गांव की भाषा में बोलते हैं कि वो खौल गया है दाल, मतलब खौल गई, उबाल मार दी, है ना। कि ऐसा होता नहीं है यार, उसमें से गैस निकलती है, उसमें से गैस निकलती है, मतलब वो सड़ने लगता है, सूक्ष्म जीव उसको बर्बाद कर देते हैं, नष्ट कर देते हैं, उसी को हम बोलते हैं बबल्स निकल गए, मतलब खराब हो गया, मतलब खाने लायक नहीं रहता वो। देखो किण्वन मतलब Fermentation क्या है, ये, ये उबालना, या हम इसको बोल सकते हैं सड़ना, किसी चीज का सड़ना Fermentation कहलाता है। लाइक यहाँ पे देखो आप ईस्ट, जब हम ईस्ट को या शर्करा में मिला देते, देखो शर्करा क्या हो सकती है, या तो वो फल से भी ले, ली जा सकती है शर्करा, या तो वो अनाज से ली जा सकती है। जब हम ईस्ट को शर्करा या फल या अनाज से जो शर्करा लेते हैं उसको मिला देते हैं, तो उसमें जो क्रियाएं होती है उसको हम बोलते हैं किण्वन की क्रिया। क्या बोलते हैं? किण्वन की क्रिया। और ये 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड ताप में होती है। देखिए जब ईस्ट को हमने एक चम्मच ईस्ट लिया, इसके बाद हमने अंगूर में मतलब ग्रेप्स में या ग्रेन्स में, किसी भी तरह का ग्रेन्स ले लिया है ना, आटा है, वो है, गेहूं है, चना है, ऐसा कुछ ले लिया, तो उसमें हम जब ईस्ट को मिला दिए ना, तो क्या वो किण्वन की क्रिया हो गई। किण्वन की क्रिया मतलब देखो, लाइक मैं आपको दिखाता हूं, लाइक ये बॉटल है, मेरे साथ देखिए ये बॉटल है, इस बॉटल में मैंने जो ग्रेप्स लिया, ग्रेप्स के बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़े काट के इस बॉटल में डाल दिया, इसमें थोड़ा सा किण्वन डाल दिया, फिर इसको ऐसे ऐसे डिप कर दिया है ना, राउंड कर दिया, राउंड फिगर करके पूरा बिल्कुल मतलब मस्त क्लीन मतलब मिक्स कर दिया। इसके बाद इसको हम रख दिए।
कितने डिग्री? 25 से 30 डिग्री में अच्छा होता है, बाकी रूम टेम्परेचर में भी ठीक है। रख दिए। इसके बाद देखते हैं पाँच छह दिन बाद इसमें से बबल्स बाहर आते हैं, इनमें से बबल्स बाहर आते हैं, छोटे छोटे बबल्स, मतलब ये खोलने लगता है, ये खोलने लगता है, इसको हम बोलते हैं किण्वन, ठीक है। देखो यही होता है किण्वन। आपने देख लिया कि किण्वन क्या है, ठीक है। जब फल या अनाज, शर्करा तो आप जानते ही हैं, बहुत पढ़ा है आप लोगों ने शर्करा के बारे में, आप मास्टर माइंड हो यार, ठीक है। यही होता है किण्वन। अब देखिए जैसे कि हम बोल सकते हैं कि सूक्ष्म जीवों में उपस्थित एंजाइम के द्वारा, सूक्ष्म जीवों में उपस्थित एंजाइम्स के द्वारा किसी भी जटिल कार्बनिक पदार्थ को छोटे-छोटे कणों के रूप में तोड़ देना, ये हमारा किण्वन कहलाता है। इससे हम शराब भी बना सकते हैं। जब हम यहाँ पे ईस्ट में शर्करा मिला देते किसी भी प्रकार की, तो हमको बनता है इथाइल अल्कोहल। इथाइल अल्कोहल मतलब पिए पाए परे रहा हो, ठीक है। ये बन गया ethyl alcohol plus C H four, मतलब मीथेन है, है ना, सी ओ टू मतलब कार्बन डाइऑक्साइड, गैसें भी निकलती हैं। दोस्तों जब आपका खाना जो बॉयल हो जाता है ना, खौल जाता है तीन चार दिन बाद, उसको नहीं खाना चाहिए, ठीक है, क्योंकि उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन जैसी गैसें निकल रही हैं, फूड पॉइजनिंग कर सकता है वो। यही है किण्वन। किण्वन मतलब मेरे साथ बोलिए और समझिए बिल्कुल। देखो किण्वन क्या होता है, मतलब छोटे छोटे जीव होते हैं, वो किसी चीज को सड़ा देते हैं। मेरे साथ समझिए, किण्वन क्या है? किण्वन है छोटे छोटे जीव हैं, वो किसी चीज को सड़ा दिए, उसी को हम बोल दिया किण्वन। किण्वन को सबसे पहले किसने खोजा था, क्या आप जानते हैं? नहीं जानते, मैं भी नहीं जानता, लेकिन बता देखो किण्वन को सबसे पहले लुई पाश्चर, बहुत बेहतर तरीके से जानते होंगे, सिज my father, god father या गॉड, ठीक है, सिज माई गॉड, कौन? लुई पाश्चर। सबसे पहले किण्वन की खोज लुई पाश्चर ने की थी। देखिए जो लुई पाश्चर है ना, एक महान वैज्ञानिक, अरे सॉरी इसमें नहीं चलना है हमको, बाद में, ठीक है, बाद में लुई पाश्चर की बात करेंगे। आज किण्वन की, किण्वन मतलब किसी चीज को सड़ा देना ही किण्वन कहलाता है, ठीक है। आप लोग उदाहरण भी देखे होंगे, जैसे दाल वाल है, बहुत ढेर सारी चीजें हैं उबलने लगते हैं, उसी को हम किण्वन बोलते हैं। तो आज के लिए बस यहीं तक। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, और होने वाला अगला वीडियो किस टॉपिक पर होना चाहिए जरूर बता के जाइएगा, ठीक है। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।